आतंक के पनाहगाह बन चुके Pakistan के पीएम इमरान khan ने एक बार फिर Kashmir राग अलापना शुरू कर दिया है। भारत ने इमरान khan के बयान का मुंहतोड़ जवाब दिया। भारत ने Kashmir पर Pakistan के प्रधानमंत्री इमरान khan के बयान को बेहद खेदजनक बताया और कहा कि दूसरे देश के आंतरिक मामलों में बयानबाजी करने की बजाय इस्लामाबाद को अपनी सरजमी पर सक्रिय आतंकवाद ठिकानों को ध्वस्त करना चाहिए। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रवीश कुमार ने इमरान के बयान के बारे में कहा कि आतंक और हिंसा को समर्थन देकर बातचीत नहीं हो सकती है। Pakistan का धोखेबाजी भरा रुख पूरी दुनिया के सामने उजागर हो गया है। दरअसल इमरान khan ने सोमवार को Kashmir के मसले पर कहा था कि वक्त आ गया है कि भारत को यह समझना चाहिए कि उसे Kashmir मुद्दों को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्ताव और Kashmir की जनता की इच्छा से बातचीत के जरिए सुलझाने के लिए आगे बढ़ना चाहिए। खान ने ट्वीट किया था कि भारतीय सुरक्षा बलों द्वारा बेगुनाह कश्मीरियों की हत्या के नए चक्र की कड़ी निंदा करता हूं। भारत के लिए समय आ गया है कि Kashmir मसलों को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों के अनुरूप बातचीत से सुलझाए। पूरी दुनिया जानती है कि इस वक्त Pakistan आर्थिक तंगी से जूझ रहा है, लेकिन इमरान khan को इससे क्या मतलब। ऐसे में इमरान khan भी और प्रधानमंत्रियों की तरह आईएसआई के इशारे पर जम्मू Kashmir का रोना रो रहे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat Tak।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो आप Bharat tak को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही लाइक कीजिए हमारे वीडियोस और शेयर कीजिए।